अलाउमУलेकुम। हम लोग उड़ु पढ़ना सीख रहे हैं क्लासके और उर्दु शुरू की है हम लोगों, इसमें चैप्टर नमबर 9 पढ़ना है हम दो चश्मी हे वाला हम लोगों ने पढ़ा आज हम लोगों को चैप्टर नॉम्बर नाइन पड़ने देखिए chapter number 9 में है कि दो हर्फ से मिल कर बनने वाले अल्फाज मतलब दो लेटर से मिल कर जो लफज बनते हैं जो word बनते हैं इसमें ये बताया जा रहा है अब ही हम लोगों ने मतलब उसको मिला कर लिखने का पढ़ने का तरीका सीखे थे अब हम लोग इसी के जरीय से, जो हम लोगों ने सीखा ہے, उसी के जरीय से हम लोग अब लेटर मिला मिलाकर वाट बनाएंगे चलिए शुरू करते हैं, देखिए, ये फा है, हम लोगों ने फा पढ़ा ताकि पे और दोचश्मी हैं, मिल कर फा होता है, देखिए यह हम लोगों ने पढ़ लिया पहले घा प्लस रे बराबर घर था प्लस नून बराबर थन जीम प्लस गाव बराबर जग हे प्लस लाम बराबर हल थे प्लस नून बराबर थन देखें यहाँ पर खत होना चाहिए खे प्लस थे बराबर खत यहाँ पर देखें दिया हुआ है इमेज जो पिक्चर जो दी हुए खत की दी हुए लेकिन लिखने में प्रिंट गलत होगे यहाँ पर थन यहाँ पर भी लिखने हैं थन यहाँ पर भी लिखने हैं यहाँ पर होगा खत का प्लस पे बराबर कप देखिए फल नल टब बस रस धन घर थन जग हल थन खत कप इसको एक मर्तब हम लोग लिख कर देख लेते हैं देखिए इंदी के जरीए से हम लोग लिखेंगे तो हम लोगों कच्छे से आ जाएगा पहला है फा क्या है फा प्लस ला बराबर फल देख लीजे फा प्लस ला बराबर फल देखें फिर उसके बाद है नून प्लस लाम बराबर नल नून की जगा ना फिर प्लस लाम की जगा ला बराबर नल फिर टे प्लस बे बराबर टब टा प्लस बा बराबर टब फिर बे प्लस सीन बराबर बस बा प्लस सा बराबर बस फिर रे प्लस सीन बराबर रस रा प्लस सा बराबर रस फिर धा फिर धा प्लस नून बराबर धन धा प्लस ना बराबर धन फिर है फिर है घा प्लस रा बराबर घर घा प्लस रा बराबर घर उसके बाद है था फिर देख लिजे जा जीम प्लस गाफ बराबर जग जा प्लस गा बराबर जग फिर है प्लस लाम बराबर हल हा प्लस ला बराबर हल फिर था प्लस था नहीं था तो उसमें था ना यहाँ पर जो मिस्प्रिंटिंग हो गई थी हम लोगों को खत लिखना है खे प्लस तो बराबर खत खा प्लस ता बराबर खत फिर काफ प्लस पे बराबर कप देखिए हम लोगों ने हिंदी के जरीयर से इसको लिखा तो हम लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा देखिए अपना पिशला सबक दोराते रहें आप लोगों को जो भी समझ में नहीं है आप कमेंट में बताईए कि मैं उसका जरूर सॉल्यूशन दूंगी और आपको जितना पिछली वीडियों हैं दो बुक मैंने हम लोगों ने पढ़ा था तो हम लोगों ने दो बुक पढ़ा है त हम लोगों के वीडियों भी ज्यादा लंबी नहीं होगी और हम लोगों को पढ़ना भी आ जाएगा अच्छे से पिर इसी के जरिया से हम लोग फिर जुम्ला वनाएंगे और इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते जैंगे और आज की वीडियों आप अपने जहन में एकद अजो को साथ बाहते हैं